क्या आमाद्मी पार्टी में नया भूचाल आने वाला है? भगवंत मान की कुर्सी जाने वाली है? क्या बदलने वाला है पंजाब का सीएम? और अगर ऐसा हुआ तो किसे मिलेगी पंजाब सीएम की कुर्सी और क्यूं? आमाद्वी पार्टी के पूर्व नेता के एक ट्वीट ने इस तरह के तमाम सवालों को जन्म दे दिया और इन सवालों ने कई नए सवाल भी खड़े कर दिये कि आखिर इस बदलाब की वज़ा क्या है और अगर ये बदला हुआ तो इसका क्या आसर होगा कपिल मिश्रा के एक और ट्वीट ने कोहराम मचा दिया है उन्होंने लिखा खबर है कि केजरी वाल लोग सभा के तुरंट बाद भगवन्तमान को हटाने और रागव चट्धा को पंजाब की कमान देने का निरने कर चुके है अब इस ट्वीट के बाद जानकारो का दावा है कि कपिल मिश्रा ने अपने ट्वीट के जरीए ऐसी चिंगारी लगा दी है जो आम आदमी पार्टी में आग लगा सकती है आखिर ऐसा क्यों कहा जा रहा है इससे समझते हैं तो जैसा कि आप जानते हैं आम आदमी पार्टी में भूचाल आया हुआ है और रागव चड़ा गायब है हर कोई ये जानना चाहता है कि रागव चड़ा की कोई पृतिक्रिया क्यों नहीं आ रही है केजरिवाल का जेल जाना फिर स्वाति मालिवाल वाले मामले का इतना बवाल मचाना लेकिन रागव चड़ा कही नजर नहीं आ रहे है राज्यसवा सांसत की चुपी सभी कोखल रही है कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि कही रागव और केजरिवाल की राहें अवालक तो नहीं होने वाले स्वाति मालिवाल के बाद अब अगला नंबर कही रागव चड़ा का तो नहीं इस तरह के तमाम कया स्यासी गल्यारों में चर्चा का विशय बने हुए कि इसी बीच जब केजरिवाल से सीधे रागव चडधा को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने सीधे सीधे कहा कि वो पार्टी का आंतरिक मामला है मैं उसे देख लूँगा लेकिन उनका इशारा इस तरफ था ऐसा किसी ने नहीं सोचा होगा क्या वाकई रागव चडधा को मनाने के लिए केजरिवाल भगवन्तमान से पंगा ले लेंगे अब सवाल ये भी है कि आखिर केजरिवाल और भगवन्तमान के बीच ऐसा क्या हुआ है जो केजरिवाल इतना बड़ा फैसला ले सकते है इस सवाल को लेकर जानकारो का दावा है कि केजरिवाल के जेल जाने के बाद संजे सिंग और भगवन्तमान की जो तस्वीरा और वीडियो निकल कर आई थी उसने केजरिवाल और मान के बीच दूरियों के संकेत दे दिये थे उस वीडियो ने राजनीती के पंडितों के कान खड़े कर दिये थे कि जिस पार्टी का संयोजक और सीम जेल में बंद है उसके नेता इतनी खुशी से गले कैसे मिल रही है सिर्फ यही नहीं वीडियो ने केजरीवाल को भी आग बबूला कर दिया था ऐसे में जानकारों का कहना है कि वही नाराजगी आप भगवंतमान को भारी पढ़ सकती है जानकार ये भी कह रही है कि केजरीवाल ऐसा करके एक तीर से दो निशाने लगा सकते हैं एक तरफ भगवंत्मान को सजा दे सकते हैं, दूसरी तरफ रागफ चड़ा को मनाने की कोशिश कर सकते हैं लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि केजरीवाल का ये दाओ उल्टा ही पड़ जाए और भगवंत्मान पगावत कर दें और पंजाब में आपकी सरकार ही ना किर जाए